इसले 24 गंटों में मध्यप्रदेश में भारी बारिश से 15 लोगों की मौत की खबर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने मिर्थकों के परिजनों को 4-4 लाख रुपिये मुआवजी की गोशना की राजी में बाड प्रभावित लोगों के लिए इंतजामों की समीक्षा को लेकर मुख्यमंत्री ने बुलाई आपातकालिन बैठक उत्तर प्रदेश के बनारस में गंगा नदी का जलिस्तर खत्रे के निशान से उबर बढ़ने से बाड जैसे हालाद कानपूर के मंगलपूर क्षेत्र बिचोली गाउं में मकान ढहने से पाँच लोगों की मौत बिहार में बारिश से गंगा का जैस्तर बढ़ात ओडिशा, पशिमंगाल, चतीसगड, जारखंड में मूसलाधार बारिश की आशंका रियो में शांदार प्रदर्शन के बाद पीवी सिंदु पर हुई इनामों की बारिश सतर साल आजादी याद करो कुरुबानी के उपलक्ष में कई मंत्री देश के कई भागों का कर रहे हैं दोरा सूचना प्रसारण मंत्री वेंकेया नाइडू ने तमिलनाडू में स्वतंतरता संग्राम सेनानी वीरपांड्या कट्टा बोमन की प्रतिमा पर श्रधा सुमन अर्फित किये नाइडू ने चिन्ड़ाई में महाकवी भरतियार के नाम से जाने जाने वाले जुझारू, शिक्षक, देश प्रेमी, सुप्रमन्यम भारती की प्रतिमा पर भी माल्यारपन कर उनके योगदान को याद किया ग्रह मंत्री राजनात सिंग ने उत्तर प्रदेश के शाजापूर में स्वतंतरता सेनानियों को दी श्रधान जली ग्रह मंत्री ने शाहजापूर में गांधी भवन में महात्मा गांधी और सुभाष चंद्रबोज की प्रतिमा पर माल्यारपन के बाद खिरानी बाग में कारिक्रम को सम्बोधित कर शहीदों को किया याद देश भर में 9 अगस्त से 23 अगस्त तक चलाए जा रहे तकरू कुर्बानी कारिक्रम के तहद निकाली जा रही है तिरंगा यात्रा जिसमें विभिन्न केंद्रिय मंत्रियों ने देश के कई हिस्सों में कारिक्रमों में हिस्सा लिया केंद्रिय मंत्री उमाभार्ती और नरेंद्र सिंग तोमर ने इलाबाद में चंदर शेखर आजाद की प्रतिमा पर माल्यारपन किया तो राची में केंद्रिय मंत्री फगन सिंग कुलस्ते और मुख्यमंत्री रगुअर दास्त ने तिरंगा यात्रा में हिस्सा ले शहीदों को श्रदान जली अर्पित की वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आजादी के दशकों बाद भी सुस्त आर्थिक विकासदर के लिए जिमेदार आर्थिक नीतियों को लेकर पिसली सरकारों को लिया आड़े हातों मुंबई में ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया के एक कारिक्रम में जेटली ने कहा मौजूदा एंडिये सरकार ने आर्थिक सुधारों को गति देने के लिए उठाए हैं कई कदम इसलाम के विवादित प्रचारक जाकिर नाइक की गतिविधियों के बारे में बांगलादेश ने भारत से मागा ब्योरा भारत दौरे पर आये सूचना मंत्री हसन उलहक इनू ने कहा नाइक धर्म के नाम पर जो प्रचार कर रहे हैं वो कुरान के अनुरूप नहीं दिली में रूस के उपप्रधान मंत्री दमित्री रोगोजिन ने पीएम मोदी से की मुलाकात और दुपक्षिय संबंधों पर की चर्चा वही नेपाल के उपप्रधान मंत्री विमलेंदर निधी ने भी आज नई दिली में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से मुलाकात की लोगसभा देक्ष सुमित्रा महाजन ने जैपूर में ब्रिक्स महिला सांसद मंच की पहली दो दिवसिय बैठक का किया शुभारम बैठक में भारत के अलावा ब्रेजील, रूस, चीन और दक्षन अफरिका की 42 महिला सांसद ले रही है हिस्सा वर्तमान में भारत ब्रिक्स का चेर्मेन और इस वर्ष ऑक्टूबर में गोवा में होगा ब्रिक्स का वार्शिक सम्मेलन विदेश राजमंत्री जनरल वीके सिंग ने सौधी अरब में जद्दा से 200 किलोमेटर दूर सिटी कैम में भारतियों से मुलाकात की वहाँ पर भारतियों ने सरकार और वीके सिंग का शुकरिया अदा किया जनरल वीके सिंग ने भारतियों को सम्भोधित किया और उन्हें हर संभव मदद का भरोसा दिया गंगा किनारे प्लांट बनाने वाले ठेकेदार नहीं कर पाएंगे गंगा को दूशित नमामी गंगे परियोजना के तहट इलाबाद में स्वच्चता मिशन के कारिक्रम में केंद्रिय मंत्री उमा भारती ने कहा कि अब गंगा किनारे प्लांट बनाने वाले ठेकेदारों को ही ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि गंगा की जलधारा में कोई भी दूशित पदा अदव की गोली मारकर हत्या से इलाके में संसनी फैल गई है जमैका के उसेन बोल्ड ने रियो ओलम्पिक में तीसरा स्वण पदक जीत लिया है चार गुणा सौ मीटर रिले दौड में बोल्ड की टीम 37.27 सेगिंड का समय लेकर पहले इस्थान पर रही तीन ओलम्पिक खेल पहले दिन वर्षा शुरू होने से पहले केवल 22 ओवर का खेल हुआ था श्रिंखला में भारत को 20 की बढ़त हासिल है